जय हिंद फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, that is budget. अगर आप Constitution ऑफ इंडिया को ओपन करते हैं तो आपको वहां पर budget वर्ड देखने को नहीं मिलेगा। अब budget जो वर्ड है ये जहां से डिराइव किया गया है वो एक्चुअली में एक फ्रेंच वर्ड है, और उसका अगर हम हिंदी में मीनिंग निकालते हैं तो उसका मतलब होता है एक लेदर का बैग। लेदर का बैग जिसमें इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो parliament में क्या किए जाते हैं, प्रेजेंट किए जाते हैं। तो एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आपसे कोई पूछे कि budget वर्ड कहां पर मेंशन है तो याद रखिएगा budget word is not mention in, is not, not mention in Constitution of India. Budget जो वर्ड है वो Constitution ऑफ इंडिया में मेंशन नहीं है। तो आपके माइंड में एक डाउट होगा कि सर फिर मेंशन क्या है? Constitution ऑफ इंडिया में जब आप Article 112 को पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा हुआ है annual financial statement. तो जो क्लोजेस्ट आर्टिकल है Constitution में वो है हमारे पास Article 112। आप कहेंगे कि साहब आप हमें ये बताइए कि Article 112 में क्या लिखा हुआ है। Article 112 में लिखा हुआ है the president shall, the president shall causes the laying down annual financial statement, annual financial statement in the parliament, statement in the parliament. तो ये मेंशन है। एक्चुअली मैंने इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके इजी फॉर्म में कन्वर्ट करके आपको बता दिया है, ताकि जब आप कभी मेंस में रिप्रेजेंट करना हो Article 112 को तो आप आसानी के साथ उसको रिप्रेजेंट कर सकें। तो इसमें क्या कहा गया है? इसमें कहा गया है the president shall, president shall causes the laying down of, laying down of annual financial statement. Budget का जो एक्चुअल में नाम है वो हमारे पास क्या है, annual financial statement है। अब आपके माइंड में डाउट होगा कि सर जब हम budget बना रहे हैं, सपोज करो हम budget रिप्रेजेंट करना चाहते हैं 2023-24 फाइनेंशियल ईयर के लिए। अब आपके माइंड में डाउट होगा कि सर फाइनेंशियल ईयर होता क्या है? फाइनेंशियल ईयर बेसिकली में स्टार्ट होता है फर्स्ट अप्रैल से, स्टार्ट होगा आपका फर्स्ट अप्रैल से और ये एंड होगा आपका थर्टी फर्स्ट मार्च पे। किस पे होगा? थर्टी फर्स्ट मार्च। तो यानी कि जब कभी भी आप देखते हैं 23 24 तो इसका मतलब ये स्टार्ट होगा फर्स्ट अप्रैल 23 से और एंड होगा थर्टी फर्स्ट मार्च 24 को।
क्या इसकी प्रिपरेशन एक हफ्ते पहले स्टार्ट होती है या एक महीना पहले स्टार्ट होती है? तो मैं आपको बता देना चाहता हूं, इसकी जो प्रिपरेशन है, budget की जो प्रिपरेशन है वो तकरीबन 5 से 6 महीने पहले स्टार्ट हो जाती है। यानी कि इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट होगी होगी in the month of August और सितंबर 2022 में। तो 2022 में अगस्त या सितंबर के महीने में, अगस्त या फिर सितंबर के महीने में इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाती है। अब आपके माइंड में डाउट होगा कि सर प्रिपरेशन कराता कौन है? एक्चुअली में एक डिवीजन होती है, budget division, budget division of, budget division of department of expenditure of ministry of finance, of ministry of finance. तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में एक डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, उसकी जो budget डिवीजन होती है ये क्या करती है, एक budget सर्कुलर इशू करेगी। और ये budget सर्कुलर कहां पे चला जाता है, जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं सब मिनिस्ट्रीज को ये budget सर्कुलर चला जाता है। तो क्या मैं कह सकता हूं, budget division of department of expenditure of ministry of finance, ये क्या करते हैं, ये एक budget सर्कुलर इशू करते हैं। ये क्या करते हैं, ये एक budget सर्कुलर इशू करेंगे to all ministries, to all ministries. तो जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं सभी मिनिस्ट्रीज को ये क्या करेंगे, एक budget सर्कुलर इशू कर देंगे। अब हर मिनिस्ट्री को पैसा चाहिए मिनिस्ट्री चलाने के लिए, तो वो मिनि-, हर मिनिस्ट्री क्या करती है, पैसा मांगती है। वो जब पैसा मांगेंगे तो उनको हम टेक्निकल फॉर्म में कहेंगे डिमांड फॉर ग्रांट। तो क्या करेंगी ये जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं, जब ये पैसा मांगती हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं डिमांड फॉर ग्रांट्स। क्या कहते हैं, demand for grants, demand for grants. अब इसको मैं थोड़ा सा ना एक इजी एग्जांपल की हेल्प से आपको समझा देता हूं। जैसे मान लीजिए आप अपने घर से प्रिपरेशन करने आ रहे हैं दिल्ली में, ठीक है, करोल बाग में आप आ रहे हैं। तो जैसे गवर्नमेंट का पैसा होता है <clears throat> सीएफआई में, ऐसे ही मैं मान लेता हूं कि आपके घर में जो पैसा है वो कहां पे है, आपके घर का भी क्या है, एक सीएफआई है। सीएफआई क्या होता है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता है। अब आपको क्या करना है, आपको अपने घर की तिजोरी से पैसे मांगने हैं, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे एक्सपेंडिचर। उसको हम क्या बोलेंगे, एक्सपेंडिचर हम बोलेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप करोल बाग में आ रहे हैं दिल्ली में प्रिपरेशन के लिए, तो आप वहां पे रहेंगे तो आपको रूम रेंट पे करना पड़ेगा। कितना आपने मांगे, कितने, पांच हजार रुपए पर मंथ की मैं यहां पे बात कर रहा हूं। फिर आपको फूड भी चाहिए, खाना भी खाना है, तो आपने मांगे फाइव थाउजेंड रुपीज। फिर आपने बोला कि हम लाइब्रेरी में भी रहेंगे, पढ़ेंगे, लाइब्रेरी में भी पढ़ेंगे, तो आपने बोला कि तीन हजार रुपये हमें चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आपने कहा कि बुक्स की हमें जरूरत पड़ेगी, तो बुक्स के लिए आपने पाँच हजार रुपये मांग लिए। इसके अलावा मिसलेनियस खर्चे, ठीक है, आप बीमार हो गए या फिर आपको कुछ और परचेज करना है, उसके लिए भी आपने एक हजार रुपये मांग लिए। तो ये आपका पर मंथ का budget हो गया। तो ये कितना हो गया, पाँच पाँच दस, तीन तेरह, पाँच अठारह और एक उन्नीस हजार रुपये। तो ये आपने budget एस्टिमेट बना दिया, ठीक है। इसको हम क्या बोलेंगे, budget एस्टिमेट। अब पैसा आएगा कहां से, उसको हम बोलते हैं रिसीट। टेक्निकल लैंग्वेज में उसको क्या बोला जाता है, टेक्निकल लैंग्वेज में उसको बोला जाता है receipt, R E C E I P T, ठीक है। पी यहां पे साइलेंट होता है। अब आपके पास तो पैसा आ नहीं रहा है, आप तो सिर्फ खर्च करने जा रहे हैं, तो इस केस में आपका रिसीट क्या हो जाएगा, नील हो जाएगा। अब ये आपने एक्सपेंडिचर बता दिया किस फाइनेंशियल ईयर के लिए, 2023-24 के लिए, ठीक है। लेकिन ये सब डिस्कशन कब हो रहा है, ये सब आपका डिस्कशन हो रहा है in the month of August और सितंबर। आपने पैसा मांगा। अब देखिए, आपके ब्रदर ने भी सिविल सर्विस की कोचिंग की तैयारी की थी, वो भी करोल बाग में रहे थे। तो अब डिस्कशन होता है, तो आपके भाई ने कहा आपके पापा से, मम्मी से, सबके साथ डिस्कशन हो रहा है कि रूम रेंट बहुत ज़्यादा है, हम इसको कम कर देंगे, ठीक है, आप रूम शेयरिंग में ले लीजिएगा, तीन हजार रुपये में शेयरिंग में आ जाता है, ठीक है। फिर खाने की बात आती है, पाँच हजार रुपये बहुत ज़्यादा है, तीन हजार रुपये में एक बहुत बढ़िया टिफिन वाला है करोल बाग में, वो आपको बढ़िया खाना देगा। लाइब्रेरी में रहने की, पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, आप घर पे पढ़िए, हम आपको इतना अच्छा रूम देंगे, ठीक है। तो ये आपका नील हो जाएगा। बुक्स के लिए पाँच हजार रुपये की कोई जरूरत नहीं है, आपको जब पैसे चाहिए हम आपको पेटीएम कर देंगे, उस समय पे हम आपको सप्लीमेंट्री ग्रांट दे देंगे, अलग से दे देंगे, इसकी कोई जरूरत नहीं है। मिसक्लीनियस की भी कोई जरूरत नहीं है। तो फाइनली ये डिसाइड हुआ कि हम आपको कितने पैसे देने जा रहे हैं, हम आपको देने जा रहे हैं छह हजार रुपये। आपने पैसा कितना मांगा था, आपने पैसा मांगा था उन्नीस हजार रुपये एक महीने का। अब उसको हमने कट कटा के कितना कर दिया, हमने छह हजार रुपये कर दिया। ऐसा parliament में भी होता है, ठीक है। जब parliament में डिमांड फॉर ग्रांट आती है, जैसे मान लीजिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कहा कि हमें एक लाख करोड़ की जरूरत है, तो वहां पे उस समय पे उसको डिस्कस किया जाता है डीआरएससी में, जो डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी होती है, कि भाई ये पैसा जायज है या नहीं है, उसके बारे में बात करेंगे। तो जिस तरह से आपने अपने मंथ का budget बनाया, इसी तरह से सरकार भी क्या करती है, अपना budget बनाती है। तो याद रखिएगा, हर मिनिस्ट्री क्या करेगी, एक डिमांड फॉर ग्रांट देगी। क्या देगी, डिमांड फॉर ग्रांट। अब याद रखिएगा कितनी अलाउड है, 107 demand for grant is allowed. कितनी अलाउड होती हैं, 107 डिमांड फॉर ग्रांट अलाउड होती हैं। क्लियर है। अब हर मिनिस्टर ने क्या किया, अपनी अपनी डिमांड फॉर ग्रांट दे दी। अब उसके बाद देखिए, अगर मैं यहां पे budget की प्रिपरेशन की बात करता हूं, ठीक है, अगर मैं यहां पे बात करता हूं प्रिपरेशन ऑफ budget की, if I am talking about the preparation of budget, तो मैंने आपको बताया कि budget की जो प्रिपरेशन होती है वो तकरीबन पांच से छह महीने पहले स्टार्ट हो जाती है। In the month of October और सितंबर 2022 में वो स्टार्ट हो गई होगी। तो हमारे पास डिपार्टमेंट होते हैं, department of economic affairs, department of, department of economic affairs, department of revenue, department of revenue. तो ये डिपार्टमेंट क्या करते हैं, ये डिपार्टमेंट्स मीटिंग्स करते हैं। ये डिपार्टमेंट क्या करेंगे, मीटिंग्स करेंगे। अब मीटिंग्स किसके साथ होती है, सिटीजन्स के साथ होती है। आप लोगों के साथ मीटिंग होगी, आपसे राय मांगी जाएगी कि ये जो budget हम प्रेजेंट करने जा रहे हैं इसमें आपकी क्या-क्या एक्सपेक्टेशन है, आप क्या-क्या चेंजेस चाहते हैं। जितने भी बड़े-बड़े बिजनेस हाउसेज होते हैं, टाटा है, अंबानी है, बिरला है, इन सब के साथ मीटिंग होती है। एफ आई आई फॉरेन जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं उनके साथ मीटिंग होती है। तो सभी के साथ मीटिंग होके फाइनली एक प्रपोजल बना दिया जाता है। और वो जो budget प्रपोजल होता है, जो मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस है, in the month of January, यानी कि जनवरी 2023 में, जनवरी 2023 में क्या होगा, एक बजटरी प्रपोजल, एक बजटरी प्रपोजल बना दिया जाता है। अब ये जो बजटरी प्रपोजल है ये फाइनेंस मिनिस्टर कहाँ पे लेके जाएगी, अभी फिलहाल फाइनेंस मिनिस्टर है हमारी मैडम निर्मला सीतारमन। तो ये जो budget प्रपोजल है ये कहाँ पे प्रेजेंट किया जाता है, ये प्रेजेंट किया जाता है कैबिनेट के सामने। तो कैबिनेट क्या करता है, मान लीजिए कैबिनेट ने इसको अप्रूव कर दिया, ठीक है, कैबिनेट कहता है ठीक है, everything is okay, no problem. उसके बाद बारी आती है, एक पर्सन होता है और उसकी पोस्ट का जो नाम है वो है secretary general of Lok Sabha, secretary general of Lok Sabha. अब ये एक सीनियर IAS ऑफिसर होता है, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये जो सीनियर IAS ऑफिसर होता है ये बेसिकली में, एक सेकेंड, तो अब बारी आती है सेक्रेटरी जनरल, अब बारी आती है सेक्रेटरी जनरल ऑफ लोकसभा की। अब ये जो पर्सन है ये सीनियर IAS ऑफिसर होता है, ये कोऑर्डिनेट करेगा किसके बीच में, प्रेसिडेंट के बीच में और स्पीकर के बीच में, ताकि हमारे पास एक फाइनल डेट आ जाए। तो ये कोऑर्डिनेट करेगा प्रेसिडेंट के बीच में, प्रेसिडेंट के बीच में और स्पीकर ऑफ लोकसभा के बीच में, स्पीकर ऑफ लोकसभा। अब फाइनली इन दोनों ने एक डेट डिसाइड कर ली और वो डेट क्या है, वो डेट है thirty first January, thirty first January 2023। तो इसको क्या होगा, हमारा जो budget सेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब ध्यान सुनिएगा मेरी बात, कोई भी सेशन जब स्टार्ट होता है, साल का जो पहला सेशन होता है उसका जो पहला दिन होता है उस दिन क्या होता है, ज्वाइंट सेशन होता है। अब उस ज्वाइंट सेशन में लोकसभा के एमपी भी होंगे, राज्यसभा के एमपी भी होंगे, और उसको बुलाता कौन है, उसको बुलाता है प्रेसिडेंट, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूं, यहां पे याद रखिएगा, तो मान लीजिए थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023, अब इस दिन क्या होगा, इस दिन एक ज्वाइंट सेशन होता है। अब ज्वाइंट सेशन का मतलब क्या है कि इसमें लोकसभा के एमपी भी हैं, इसमें राज्यसभा के एमपी भी हैं, लोकसभा के एमपी भी हैं, राज्यसभा के एमपी भी हैं। अब आपके माइंड में डाउट होगा कि सर ये जो लोकसभा और राज्यसभा के जो मेंबर ऑफ parliament है, क्या ये इकट्ठे हुए हैं, क्या ये इकट्ठे हुए हैं अंडर Article 108? नहीं, ये अंडर Article 108 में नहीं इकट्ठे हुए हैं, ये आपके अंडर Article 87 के अकॉर्डिंग क्या हुए हैं, इकट्ठे हुए हैं। जब कभी भी जनरल इलेक्शन होता है, उसका जब रिजल्ट आता है, तो जो पहला सेशन होगा उस दिन भी प्रेसिडेंट का एड्रेस होता है, और हर साल के पहले सेशन का जो पहला दिन होता है उस दिन भी प्रेसिडेंट साहब का क्या होता है, एड्रेस होता है, और वो एड्रेस my dear friend होता है अंडर Article 87। 108 क्या है, 108 में ज्वाइंट सीटिंग होती है, जब हमारे पास किसी बिल पे डेडलॉक हो जाता है, मतलब एक हाउस एग्री है और दूसरा हाउस हमारे पास एग्री नहीं है, तो उस समय पे जब डेडलॉक होता है तो ज्वाइंट सीटिंग होती है अंडर Article 108, लेकिन ये अंडर Article 108 के तहत नहीं है, ये लोकसभा और राज्यसभा में है। तो इस दिन क्या होगा, थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023 को होगा क्या, जो प्रेसिडेंट है मैडम द्रौपदी मुर्मू, वो आएँगी और वो क्या करती हैं, वो एक स्पीच देती हैं। वो क्या करती हैं, एक स्पीच देती हैं। अब सेंट्रल हॉल में दोनों एमपी बैठे हुए हैं, लोकसभा के एमपी भी बैठे हुए हैं, राज्यसभा के एमपी भी बैठे हुए हैं। तो प्रेसिडेंट साहब मतलब मैडम द्रौपदी मुर्मू, वो बताती हैं कि अब हम आज़ादी के 75वें साल में एंटर कर चुके हैं, ठीक है, अमृत काल में एंटर कर चुके हैं, हमारी सरकार ने ये किया, कोरोना में वैक्सीन बनाई, लोगों का ध्यान रखना, अचीवमेंट्स के बारे में बात होती है। तो ये जो सब खत्म हो जाता है, उसके बाद, उसके बाद क्या होगा कि जो लोकसभा के मेंबर ऑफ parliament है ये कहां पे चले जाएँगे, ये आपके चले जाते हैं लोकसभा में, और जो राज्यसभा के मेंबर ऑफ parliament है ये कहां पे चले जाएँगे, राज्यसभा में। अब कन्वेंशन तो ये है कि राज्यसभा में भी एक वोटिंग होती है, राज्यसभा में भी एक वोटिंग होती है, और लोकसभा में भी क्या होती है, एक वोटिंग होती है। और ये होती है वोटिंग जो होती है वो होती है motion, voting on, voting on motion of thanks. अब आप कह रहे होंगे सर ये मोशन ऑफ थैंक्स क्या है? मैडम द्रौपदी मुर्मू आई हैं, उन्होंने अपनी गवर्नमेंट के बारे में बताया कि मेरी गवर्नमेंट ने ये ये अचीव किया, तो उसको हम एक थैंक यू करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए वोटिंग होती है लोकसभा में, उसके लिए वोटिंग होती है कहां पे, राज्यसभा में। कहां पे होगी, राज्यसभा में होगी। अब आपके माइंड में एक डाउट होगा कि सर ये एक स्पीच ही तो है, उस स्पीच के लिए वोटिंग कराने की क्या जरूरत है। अब मैं आपको बताता हूं। देखो, ऐसा हो सकता है कि बहुत टाइम हो गया है मोदी गवर्नमेंट को चलते हुए, लेकिन हो सकता है उसमें बहुत सारे मेंबर ऑफ parliament हैं जो करंट गवर्नमेंट से खुश नहीं है। तो इससे हमें यह पता चल जाएगा कि लोकसभा में कि गवर्नमेंट कॉन्फिडेंस एंजॉय कर भी रही है या नहीं रही है। ऐसा हो सकता है बीजेपी में बहुत सारे मेंबर ऑफ parliament हो जो मोदी साहब को पसंद नहीं करते हो, और ऐसा भी हो सकता है बहुत सारे मेंबर ऑफ parliament कांग्रेस में हैं लेकिन वो कांग्रेस को पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। तो वोटिंग से यह पता चल जाएगा कि गवर्नमेंट के पास मेजोरिटी है भी या नहीं, गवर्नमेंट जो कॉन्फिडेंस है वो हाउस का एंजॉय कर भी रही है या नहीं कर रही है। ये सब बातें यहां पे पता चल जाती हैं। अब ये बात है थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023 की। अब नेक्स्ट डे क्या होता है, यानी कि फर्स्ट फरवरी को, फर्स्ट फरवरी 2023 को। अब इस दिन क्या होगा, इस दिन जो फाइनेंस मिनिस्टर है मैडम निर्मला सीतारमन, वो क्या करेंगी, वो budget को प्रेजेंट करेंगे, ठीक है। वो budget प्रेजेंट करती हैं कहां पे, लोकसभा में। गवर्नमेंट कहां पे बैठती है, लोकसभा में। अब वो budget को रिप्रेजेंट करेंगी। मान लीजिए आपका जो सेशन है वो सेशन आपका स्टार्ट होता है 11 बजे, सेशन स्टार्ट हुआ 11 बजे और मैडम की जो स्पीच है वो खत्म हो गई 1:30 पे। अब budget में होता क्या है, budget में देखो budget प्रेजेंट किया गया है किस ईयर के लिए, 2023-24 के लिए, इस फाइनेंशियल ईयर के लिए वो प्रेजेंट किया गया है। ऐसा ही budget लास्ट ईयर प्रेजेंट किया गया होगा 2022-23 के लिए, उससे लास्ट ईयर भी प्रेजेंट किया गया होगा 2021-22 के लिए। budget जब मैं आपको दिखाऊंगा, डो नॉट वरी, उसमें आपको ये तीन चीजें मिलेंगी। एक तो आपको मिलेगा budget एस्टिमेट, क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा budget एस्टिमेट। तो जो budget एस्टिमेट्स होते हैं वो होते हैं नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए, मतलब 23-24 के लिए, कि जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं उन्होंने कितना पैसा मांगा है, demand for grant, ministry of agriculture ने कितना मांगा है, मांगा है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कितना मांगा है, तो वो सब पैसा होता है इसमें। अब सेम पैसा लास्ट ईयर भी मांगा गया होगा, तो उसमें अगर कुछ रिवीजन करनी है, कुछ चेंज हुआ है, तो वो आता है, वो भी आता है, तो उसको हम बोलते हैं रिवाइज एस्टिमेट। अच्छा, उससे जो पिछले साल का है वो तो खत्म ही हो चुका है, तो इसको हम बोलते हैं एक्चुअल एस्टिमेट्स। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एक्चुअल एस्टिमेट्स। तो तीन चीजें आपको budget में देखने को मिलती हैं। एक होता है budget estimate next financial year के लिए, करंट जो चल रहा है उसके लिए रिवाइज एस्टिमेट होते हैं, और जो फाइनेंशियल ईयर खत्म हो चुका है उसके लिए होते हैं हमारे पास एक्चुअल एस्टिमेट्स। अब ये जो हमारे पास पैसा है, इसमें पैसा ही तो होता है budget एस्टिमेट, भाई ये मिनिस्ट्री इतना पैसा खर्च करेगी। अब किस अकाउंट के लिए होता है, एक्चुअली में हमारे पास तीन तरह के अकाउंट होते हैं। एक होता है, हमेशा याद रखिएगा, जब कभी भी मैं सी एफ आई लिखूंगा तो सी एफ आई का मतलब होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। अब इसमें से पैसा निकलेगा, इसके लिए हमारे पास एक होता है पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया, एक होता है हमारे पास पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया। जो पेंशन का पैसा होता है, प्रोविडेंट फंड का जो पैसा होता है, वो सारा का सारा आपको इसमें मिलेगा। एक हमारे पास होता है कंटिजेंसी, क्या होता है? कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया, इसको हम इमरजेंसी में यूज करते हैं। अब इसको कौन होल्ड करता है? इसको होल्ड करता है finance secretary on the behalf of the president, ठीक है। फाइनेंस सेक्रेटरी इसको होल्ड करता है, ये भी मैं आपको बताऊंगा डिटेल में। तो मोटी-मोटी बात यह है कि हमारा जो पैसा है, पैसा जो हम निकालेंगे वो हम कहां से निकालेंगे? वो हम निकालेंगे सीएफआई से, that is the consolidated fund of India. इतना क्लियर होगा। तीन तरह के अकाउंट है, इसके बारे में बात करेंगे, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो मैडम ने क्या किया, मैडम आती है सुबह ग्यारह बजे, वो पूरा डिस्कशन होता है। जब मैडम बोल रही होती है कि भाई हम ये करेंगे, हम इस मिनिस्ट्री में एग्रीकल्चर में ये करेंगे वो करेंगे, तो ऑपोजिशन उस समय पे हल्ला करता है। तो ये सब चीजें अलाउ, थो-, थोड़ा बहुत क्रिटिसिज्म अलाउड होता है, जनरल डिस्कशन अलाउड होता है। हाँ, डिटेल में जो डिबेट है, डिस्कशन, वो अभी नहीं होगा, मैडम इसको कंप्लीट करेंगे। अब ऐसा भी हो सकता है कि मैडम इसको कंप्लीट करने के बाद ऐसा भी हो सकता है कि सेम डे इवनिंग में मैडम कहाँ चली जाए, राज्यसभा में, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो नेक्स्ट डे राज्यसभा में जाए। अब आप कहेंगे कि सर क्या राज्यसभा में जाना जरूरी है? ऐसा नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि budget की जो कॉपी है वो राज्यसभा में भिजवा दी जाती है। अगर मैडम के पास टाइम नहीं है तो उसको हम क्या करेंगे, भिजवा देंगे राज्यसभा में। तो ये जो मामला है, लोकसभा में जो डिस्कशन हुआ है, राज्यसभा में जो डिस्कशन होगा, ये यूजली चलता है तीन से चार दिन तक, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैडम ने लोकसभा में रिप्रेजेंट किया, फिर मैडम गई राज्यसभा में, उसके बाद थोड़ा बहुत डिबेट है, उसके बाद हल्का फुल्का डिस्कशन है, तो मैडम को रिप्लाई भी करना होता है। तो अगर किसी ने मोशन इंट्रोड्यूस किया है, वो कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं फाइनेंस मिनिस्टर से, तो वो दे सकते हैं। तो ये सब होता है तीन से चार दिन। अब उसके बाद क्या होता है, तीन से चार दिन तक ये डिस्कशन होता है, उसके बाद budget जो सेशन है इसको हम कर देते हैं सस्पेंड। इसको हम क्या कर देंगे, सस्पेंड कर देंगे। अब ये जो सस्पेंशन होता है ये होता है तीन से चार वीक के लिए। तो तीन से चार वीक के लिए हमने क्या किया, budget session को सस्पेंड कर दिया। अब ड्यूरिंग दिस क्या होगा, हमारे पास जो budget है उसको हम कहां पे भेज देते हैं, उसको हम भेज देते हैं डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी के पास, यानी कि डीआरएससी। तो हमारे पास कितनी डीआरएससी हैं, हमारे पास चौबीस डीआरएससी हैं। अब एक डीआरएससी में कितने मेंबर होते हैं, एक डीआरएससी में इकतीस मेंबर होते हैं। कितने होते हैं, इकतीस मेंबर, जिसमें से दस मेंबर होते हैं राज्यसभा से और इक्कीस मेंबर होते हैं लोकसभा से। अब आपके माइंड में डाउट होगा कि सर ये डीआरएससी होता क्या है। देखिए, अब मान लीजिए हमारे पास 107 डिमांड फॉर ग्रांट है, कितनी है, 107 डिमांड्स हमारे पास आ गई। अब पहली जो डिमांड है वो है हमारे पास मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की। अब ये मांग रहे हैं वन लाख करोड़ रुपीस, ठीक है, वन लाख करोड़ रुपीस मांग रहे हैं।
अब हो सकता है कि इन्होंने पैसा ज्यादा मांगा है, तो ये क्या होगा, ये जो डिमांड फॉर ग्रांट है ना, ये कहां पे चली जाएगी, इस डिपार्टमेंट से रिलेटेड जो स्टैंडिंग कमेटी है, इस डिपार्टमेंट से रिलेटेड जो स्टैंडिंग कमेटी है ये इसके पास चली जाएगी। अब कंसेंसस से वो क्या कर सकते हैं, रिकमेंडेशन दे सकते हैं। मान लीजिए इसने कहा कि भाई 1 लाख करोड़ की जरूरत नहीं है, तो क्या ये बाइंडिंग है? ये बाइंडिंग नहीं है, रिकमेंडेशन है। डीआरएससी क्या कर सकती है, डीआरएससी सिर्फ और सिर्फ रिकमेंडेशन दे सकती है। इसी तरह से 24 की 24 जो डीआरएससी है वहां पे ये सब चीजें चली जाती हैं। तो ये सब डिस्कस करते हैं, इंडिविजुअली डिस्कस होगा। मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर की भी एक डीआरएससी होगी, जितने भी डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी है हर किसी में चला जाएगा। अब, अब हुआ क्या, अब इसके बाद हम वापस आ गए। मान लीजिए हम वापस आ जाते हैं 5 मार्च को, मैं अज्यूम करता हूं कि हम वापस आ गए हैं 5 मार्च 2023 को। तो जितनी भी डीआरएससी थी उन्होंने अपनी रिपोर्ट दे दी है। तो हर स्टैंडिंग कमेटी क्या करेगी, रिपोर्ट देगी। जैसे मान लीजिए पहली जो <clears throat> मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने जितना पैसा मांगा था, ठीक है, डीआरएससी एक रिपोर्ट देगी कि भाई ये जो पैसा मांग रहे हैं ये काफी ज्यादा पैसा मांग रहे हैं। तो होगा क्या, ये जो पहली डिमांड फॉर ग्रांट है किसकी, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की, इस पे क्या होगा, डिबेट होगा, डिस्कशन होगा और इस पे क्या होगी, वोटिंग होगी। ठीक है, अब मुझे एक, एक बात बताइए, हमारे पास है 107 डिमांड फॉर ग्रांट। अगर हम हर डिमांड फॉर ग्रांट पे डिबेट करने लग जाएं, डिस्कशन करने लग जाएं, ड्रीमा, डिबेट, डिस्कशन और वोटिंग, तो ऐसे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो होता क्या है कि जो मेन मेन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होती है ना, उस पर डिबेट होता है, डिस्कशन होता है, वोटिंग होती है। लास्ट डे में क्या करता है, जो स्पीकर होता है, स्पीकर क्या करेगा, लास्ट डे, जो लास्ट डे होता है budget session का, उसमें जितनी भी डिमांड फॉर ग्रांट है सबको कंबाइन कर देते हैं और उसको पास कर दिया जाता है वॉइस वोट से। इसको हम बोलते हैं guillotine method, G U I double L O T I N E, guillotine method. अब ये गुलेटिन का मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा पुराने जमाने में जब कभी भी क्रिमिनल को सजा दी जाती थी मो-, अ, मौत की, तो उसके हाथ पैर बांध दिए जाते थे, उसको उल्टा लिटा दिया जाता था और एक डिवाइस आता था, एक चोपर आता था, एक चक्कू आता था, वो उसकी गर्दन को ऐसे काट देता था। तो वहीं से ये गुलेटिन कॉपी किया गया। तो इस मेथड में हो क्या रहा है, इस मेथड में जितनी भी डिमांड फॉर ग्रांट है जिसपे वोटिंग नहीं हुई है उनको कंबाइन कर देते हैं। इसमें क्या होता है, <clears throat> इसमें डिबेट नहीं होता, डिस्कशन नहीं होता है। हाँ, वोटिंग कैसे होती है, वॉइस वोट से। स्पीकर कहेगा those who are in, in favour say ayes, ayes का मतलब होता है हम फेवर में हैं। Those who are not in favour say noes, ayes are more, ayes are more, यानी कि आईज की संख्या जो है वो ज्यादा है, तो इस डिमांड फॉर ग्रांट को क्या किया जाएगा, पास माना जाएगा। सबको कंबाइन करके पास कर देते हैं। ठीक है, इस तरह से क्या होता है, इस तरह से हमारा जो budget है वो हमारे पास क्या हो जाता है, पास हो जाता है। अब ध्यान सुनिएगा मेरी बात, अब जितना भी पैसा है वो सारा का सारा पैसा कहां पर है? वो सारा का सारा पैसा है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में है। अब यहां से हमें पैसे को निकालना है। पैसे को जब हम निकालेंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे एक्सपेंडिचर। ठीक है, मान लीजिए अब सब कुछ हो गया है, डिबेट भी हो गया है, डिस्कशन भी हो गया, वोटिंग भी हो गया। उसके बाद एक अलग से बिल तैयार होता है, उस बिल को हम क्या कहते हैं? उस बिल को हम कहते हैं एप्रोप्रिएशन बिल। एप्रोप्रिएशन बिल। और याद रखिएगा, इस एप्रोप्रिएशन बिल पे ना तो डिबेट होती है, ना डिस्कशन होता है, ना वोटिंग होती है, क्योंकि डिबेट, डिस्कशन और वोटिंग पहले हो चुकी है। देखो ये एग्जैक्टली है ना सिमिलर है इसके साथ, मैं आपको दिखाता हूं। देखो आपने ये पैसा मांगा, आपने ये पैसा मांगा, क्या हुआ? डिबेट हुआ, डिस्कशन हुआ और फाइनली आपको छह हजार रुपए दे दिए गए। तो जो एप्रोसिएशन, एप्रोप्रिएशन जो बिल है ना, उसमें क्या है? छह हजार रुपए हैं। तो क्या इस छह हजार रुपए के लिए वो डिबेट, डिस्कशन, वोटिंग होगा? नहीं, ये तो हम पहले कर चुके हैं। इसी तरह से यहां पे है, इसी तरह से हमने जो डिस्कस किया ना, हमने यहां पे जो डिस्कस किया है, तो लास्ट में अब हम पैसा निकालें तो पैसा हम किससे निकालेंगे? एप्रोप्रिएशन बिल से, जिसपे कोई भी डिबेट, डिस्कशन और वोटिंग नहीं होती है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और आगे भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन-कौन से बिल ऐसे होते हैं जिसपे वोटिंग नहीं होती है, तो आंसर होगा हमारे पास एप्रोप्रिएशन बिल। अब ये तो हमने बता दिया कि पैसा हम निकालेंगे कैसे, लेकिन आपने ये तो बताया नहीं ना कि पैसा आएगा कहां से। पैसा दोस्तों आता है टैक्स से, मेनली जो पैसा आता है टैक्स से, इनकम टैक्स से पैसा आएगा, जीएसटी से पैसा आएगा, वैट से पैसा आएगा, इन सबसे पैसा आएगा। इसके अलावा हो सकता है सरकार ने कहीं से लोन लिया हो तो वहां से भी पैसा आ सकता है। सरकार ने अपनी कोई पीएसयू की हिस्सेदारी बेच दी है, बीएसएनएल को अगर बेच दिया है तो वहां से भी पैसा आएगा। तो उसके लिए एक अलग से बिल होता है जिसको हम बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं टैक्स बिल। क्या बोलते हैं? टैक्स बिल। ठीक है, तो टैक्स बिल से क्या आएगा? पैसा आएगा, और इसको हम अनदर फॉर्म में बोलते हैं फाइनेंस बिल। फाइनेंस बिल, तो फाइनेंस बिल और टैक्स बिल से क्या होता है? पैसा हमारे पास आता है। क्लियर है? तो <clears throat> उम्मीद करता हूं कि यहां तक आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। तो मैंने आपको बताया टैक्स बिल के बारे में, मैंने आपको बता दिया, उसके बाद पैसा हम कैसे निकालेंगे उसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया। अब आपके माइंड में एक डाउट होगा कि सर इस थोड़ा सा एक्सपेंडिचर को और डिस्कस कीजिए। चलिए इसके बारे में मैं आपको एक बात और बताता हूं कि अगर हम चाहें तो एक्सपेंडिचर को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक पार्ट ऐसा होता है जिसमें वोटिंग नहीं होती है और एक पार्ट हमारे पास क्या होता है जिसमें वोटिंग होती है। तो अगर मैं एक्सपेंडिचर को यहां पे दो पार्ट में डिवाइड करना चाहूं तो मैं यहां पे कह सकता हूं कि एक जो पार्ट होता है वो होता है charge on the consolidated fund of India, एक हमारे पास होता है Charge on the consolidated fund of India, और एक हमारे पास होता है made from the, made from the consolidated fund of India, ठीक है। तो मैंने यहां पे क्या किया, मैंने यहां पे इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक हमारे पास हो गया है charge on the consolidated fund of India और दूसरा है made from the consolidated fund of India, consolidated fund of India. अब ध्यान रखना कि ये जो charge on the consolidated fund of India है ये नॉन वोटेबल होता है। ये क्या होता है, ये नॉन वोटेबल पार्ट होता है, इस पर वोटिंग नहीं हो सकती। और जो made from the consolidated fund of India है, यानी कि charge made from the consolidated fund of India है, इस पे क्या होती है, वोटिंग होती है। अब देखो जिस मिनिस्टर ने जो जो पैसा मांगा वो हमारे पास इसके अंडर आ गया। लेकिन जैसे प्रेसिडेंट की सैलरी है या फिर सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनकी जो सैलरी है, कैग की जो सैलरी है, पेंशन है, अलाउंसेस हैं, उनके ऊपर वोटिंग नहीं होती है। क्योंकि मान लीजिए किसी सुप्रीम कोर्ट के जज ने कोई जजमेंट दे दी और आप उससे सहमत नहीं हैं, तो क्या आप उसकी सैलरी को कम कर सकते हैं, अलाउंसेस को कम कर सकते हैं? नहीं, आप उनको बढ़ा सकते हैं, उनको आप कम या उनको जो प्रिविलेज मिले हैं उनको आप कम नहीं कर सकते हैं। तो ये होता है charge on the consolidated fund of India, इस पे वोटिंग नहीं होती है। जो made from consolidated fund of India है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है, उस पे हमारे पास क्या होती है, वोटिंग होती है। तो ये भी कभी-कभी यूपीएससी पूछ लेती है, अगर ऑप्शन में उसको बनाना हो, जैसे मान लीजिए अगर मैं पेपर सेट कर रहा हूं तो मैं कह सकता हूं कहीं पे ऑप्शन में मैं इसको डाल दूंगा। इतना क्लियर हो गया। तो मैंने आपको बता दिया टैक्स बिल के बारे में, फाइनेंस बिल के बारे में बता दिया, मैंने आपको एप्रोप्रिएशन बिल के बारे में भी बता दिया। अब उसके बाद देखिए, अब मैं मान लेता हूं कि लोकसभा से, लोकसभा में ये जो एप्रोप्रिएशन बिल है, लोकसभा में जो एप्रोप्रिएशन बिल है ये पास हो जाता है, ठीक है। ये क्या हो गया, पास हो गया। पास होते ही स्पीकर क्या करेगा, स्पीकर इसको सर्टिफाई कर देता है। स्पीकर इसको सर्टिफाई कर देगा कि ये एक मनी बिल है। ये क्या है, एक मनी बिल है। तो मनी बिल है तो अब राज्यसभा के पास तो कोई पावर रहेगी नहीं। चौदह दिन का समय होता है, चौदह दिन में <clears throat> उनको कोई एक्शन लेना है या नहीं लेना है उससे हमें कोई मतलब नहीं है, राज्यसभा की कोई पावर नहीं है, ठीक है। चौदह दिन का समय होता है, उसके बाद वो बिल पास हुआ माना जा सकता है। इसके बाद हम इसको भेज देते हैं प्रेसिडेंट असेंट के पास, यानी कि प्रेसिडेंट की सिग्नेचर के लिए। टेक्निकल वे में इसको बोलते हैं प्रेसिडेंट असेंट, ठीक है, प्रेसिडेंट असेंट हम इसको बोलते हैं। प्रेसिडेंट ने यहां पे सिग्नेचर कर दिए, उसके बाद ये क्या बन जाता है, ये जो एप्रोप्रिएशन बिल है ये बन जाएगा act. So this will become the एप्रोप्रिएशन एक्ट। तो अभी हमारे पास क्या बन गया, एप्रोप्रिएशन एक्ट बन गया है। अब आप पैसा निकाल सकते हैं। अब देखो यहाँ पे एक ध्यान देने की बात है। अब ध्यान देने की बात क्या है कि आपने budget एस्टिमेट बनाए 2023-24 के लिए, ठीक है। अब इसमें जो पीरियड होता है वो आपका स्टार्ट होता है कहाँ से, फर्स्ट अप्रैल से, और ये जाता है नेक्स्ट ईयर की 31 मार्च तक, ठीक है। अब मान लो आप budget, अ, budget को प्रेजेंट कर रहे हैं, अब उसमें मान लो आपने स्टार्ट किया जनवरी से, ठीक है, आपने स्टार्ट किया 31 जनवरी से, 31 जनवरी 2023 से आपने स्टार्ट किया, होते होते फरवरी निकल गया, इसमें मार्च निकल गया और इसमें अप्रैल निकल गया और मई की इसमें स्टार्टिंग आ गई, ठीक है, मई की स्टार्टिंग आ गई, मैं ये मान के चल रहा हूं। तो भाई अब इसके लिए तो अप्रैल और मई में तो आपको पैसा चाहिए ना, आपको पैसा चाहिए। अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए आपका जो budget का जो डिस्कशन है, आपका अप्रोप्रिएशन बिल मतलब वो लो में कन्वर्ट नहीं होता है मार्च के बाद, तो आप क्या कर सकते हैं, आप एडवांस पैसा ले सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, आप एडवांस सैंक्शन ले सकते हैं। कहां से ले सकते हैं, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ले सकते हैं। कितना ले सकते हैं, आप ले सकते हैं वन सिक्स्थ, वन सिक्स्थ, और इसको हम बोलते हैं vote on account, vote on account. आपको पता है एक साल में 12 महीने होते हैं, 2 महीने का अगर आपको एडवांस चाहिए, अगर आप डिस्कशन करते करते कहां पे चले गए अप्रैल मई में, एक महीने का चाहिए तो एक महीने का भी आपको मिल जाएगा। तो 2 महीने का आपको एडवांस में पैसा मिल जाता है, इसको बोलते हैं वोट ऑन अकाउंट। क्या बोलते हैं हम इसको, वोट ऑन अकाउंट हम इसको बोलते हैं। क्लियर है यहाँ पे? तो ये सब चीजें मैंने यहाँ पे डिस्कस की हैं, I hope यहां तक कोई डाउट नहीं होगा। अब देखिए, अब ये जब डिस्कशन हो रहा था, अब मैंने आपको जितना भी डिटेल में डिस्कशन होता है वो सब मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद हम बात करते हैं कट मोशन के बारे में। Let us talk about the cut motion. अभी कट मोशन क्या है, जैसे मैंने आपको बताया था, जब मैडम निर्मला सीतारमन budget को प्रेजेंट करेंगी लोकसभा में या राज्यसभा में, वो जो, अ, 2 से 2.5 घंटे की जो स्पीच होती है, उस समय पे कोई भी कट मोशन इंट्रोड्यूस नहीं होता है। हाँ, जब डिस्कशन चल रहा है, डीआरएससी ने अपनी रिपोर्ट दे दी, तो उस समय पे ऑपोजिशन कट मोशन को इंट्रोड्यूस कर सकता है। ये 3 टाइप के होते हैं। एक हमारे पास होता है policy cut motion, one is policy, policy cut motion. Second है हमारे पास economy cut motion, second is economy cut motion, और थर्ड है हमारे पास token cut motion, थर्ड है टोकन कट मोशन। अब पॉलिसी कट मोशन में क्या होगा? पॉलिसी कट मोशन में मान लीजिए लीडर ऑफ ऑपोजिशन है राहुल गांधी, सपोज कीजिए राहुल गांधी साहब खड़े होते हैं, वो कहते हैं कि स्पीकर साहब मैं एक कट मोशन इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं और वो कट मोशन है पॉलिसी कट मोशन। आपने मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर को 5000 करोड़ रुपए इस साल देने हैं, ठीक है। अब ये 5000 करोड़ रुपए लास्ट ईयर भी दिए गए थे, इन्होंने कुछ नहीं किया। इस साल फिर आप 5000 करोड़ रुपए दे रहे हैं एक प्रोजेक्ट के लिए, तो अगर मान लो ये पास हो गया तो 5000 करोड़ माइनस में 5000 करोड़, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। नहीं, parliament की मैथमेटिक्स में ये जीरो नहीं होता है, ये वन होता है। हम किसी को भी खाली हाथ नहीं भेजते हैं, एक रुपया होता है। अब एक्चुअली में जो मैंने इसके बारे में पता किया था तो मुझे जो जानकारी मिली वो मुझे ये जानकारी मिली कि इनका सिस्टम, अकाउंटिंग सिस्टम इस तरह से होता है कि उसमें जीरो नहीं आता है, ठीक है। मिनिमम वन रुपीज वो वहां पे रहेगा रहेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि ये मतलब <clears throat> दे दिया जाता है, सिस्टम ही उसका ऐसा बना हुआ है, जो अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर जो है उसमें वन रुपी ही आता है, उसमें जीरो नहीं हो सकता है, तो रिड्यूस हो जाता है वन रुपी। हमें डिटेल में नहीं जाना है। एग्जाम में जब पूछेंगे कि कोई एक demand of <clears throat> demand for grant थी, उस पे उस पे एक कट, कट मोशन इंट्रोड्यूस हुआ, फाइनल जो अमाउंट था वो एक रुपये बन गया, तो वो कौन सा कट मोशन हुआ? वो हमारे पास हुआ पॉलिसी कट मोशन। इतना क्लियर हो गया? अच्छा, ये तो बात होगी किसकी? पॉलिसी कट की। अच्छा, दूसरा जो होता है वो होता है इकोनॉमिक कट मोशन। अब मान लीजिए मिनिस्ट्री ऑफ स्टील है, उन्होंने कहा कि हम एक प्रोजेक्ट बनाएंगे और हमें टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस की जरूरत है, टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस। राहुल गांधी साहब खड़े होते हैं, वो कहते हैं कि सर ये जो प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं ना, इसमें टेन थाउजेंड करोड़ नहीं, इसमें सेवन थाउजेंड करोड़ रुपीस की लागत आएगी, यानी कि आप इसमें से तीन हजार रुपए सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तीन हजार करोड़, तो रिमेनिंग जो अमाउंट है वो कितना हो जाएगा? सेवन थाउजेंड करोड़ रुपीस। तो ये क्या है? तीन हजार करोड़ रुपए प्रपोज कट है। अगर ऐसा हो जाता है, अगर ऐसा हो जाता है तो जो फाइनल ग्रांट होगी वो होगी सात हजार करोड़ रुपए, आपको दस हजार करोड़ रुपए नहीं मिलेंगे। इसके अलावा मान लीजिए कोई ऐसी डिमांड फॉर ग्रांट है जो पहले भी मांगी गई हो या फिर उस पर फाइन लगाना हो या पेनल्टी लगाना हो, तो जब कभी भी हम फाइन और पेनल्टी लगाते हैं तो वो होता है हंड्रेड रुपीज। कितना होता है? हंड्रेड रुपीज, ठीक है। ये हंड्रेड रुपीज फाइन है या फिर क्या है, पेनल्टी है। जैसे मान लीजिए लास्ट ईयर पैसे मांगे, उन्होंने काम नहीं किया या जो भी था मिस्टेक हो गई, व्हाटएवर में भी ब्रिज बनाना था वो गिर गया, जो भी है, तो पेनल्टी जो है वो हंड्रेड रुपीज। अगर हंड्रेड रुपीज पेनल्टी है तो उसको हम बोलेंगे टोकन कट मोशन। अगर कुछ एक बड़ा अमाउंट आप सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, प्रपोज कट कर देते हैं, उसको हम बोलते हैं इकोनॉमिक कट मोशन। और अगर फाइनल ग्रांट हमारे पास वन रुपी हो जाता है तो इसका मतलब यह है कि पूरी की पूरी जो पॉलिसी है वो पूरी की पूरी पॉलिसी रिजेक्ट कर दी गई है। क्लियर है? तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपका budget जो है वो पूरा कंप्लीट डिस्कस करा दिया है। इसके अलावा जो टॉपिक इसमें बच जाता है वो हमारे पास फाइनेंस बिल बच जाते हैं, finance bill type one type B, ये भी मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो लेक्चर में आपको budget जो टॉपिक है ये आपको काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, मेरे टेलीग्राम चैनल पे मैसेज कर सकते हैं, मुझे आप पर्सनल जो आपके पास नंबर है वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, तो मैं डेफिनेटली उसको रिप्लाई करूँगा। ठीक है, थैंक यू सो मच।